प्रिय आत्मीय बच्चों, आज हम लोग भाषा एवं बोली शीर्षक के दूसरे भाग की चर्चा करने जा रहे हैं। इसके पहले भाग में भाषा, भाषा के रूप, राजभाषा, राष्ट्रभाषा, संपर्क भाषा, बोली, उपभाषा आदि विषयों पर प्रकाश डाला जा चुका है। आज का अध्यापन विषय है लिपि, साहित्य एवं व्याकरण। हम लोग सर्वप्रथम लिपि के विषय में चर्चा करेंगे। लिपि शब्द की व्युत्पत्ति लिप धातु में इक प्रत्यय लगने से हुई है, जिसका शाब्दिक अर्थ है लिखित अक्षर। लिप धातु का प्रयोग वैदिक वांग्मय में लिखने या लिपने के अर्थ में किया गया है। किसी भी भाषा को लिखने का जो ढंग है, तरीका है, विधि है, प्रक्रिया है, उसे ही लिपि कहा जाता है। कोई लिपि विशेष मौखिक भाषा को लिखित रूप प्रदान करने के लिए ध्वनि चिन्ह प्रदान करती है। यह भाषा को अस्थायी रूप देती है। भाषाओं की तरह लिपियाँ भी भिन्न भिन्न होती हैं। एक लिपि में एक से अधिक भाषाएँ लिखी जाती है। जैसे देवनागरी लिपि में संस्कृत, हिंदी, मराठी, नेपाली, कोंकणी, संथाली एवं बोडो आदि भाषाएँ लिखी जाती हैं। देवनागरी लिपि बाएँ से दाएँ की ओर लिखी जाती है, जबकि फारसी लिपि दाएँ से बाएँ की ओर लिखी जाती है। देवनागरी लिपि का विकास ब्राह्मी लिपि से हुआ है। लिपि के ही कारण मनुष्य अपने विचारों व साहित्य रूपी कोष को भावी पीढ़ी के लिए धरोहर के रूप में सुरक्षित रख सकता है। हम देख रहे हैं तालिका में कि रोमन लिपि है जिसमें कई भाषाएँ हैं, जैसे अंग्रेजी है, फ्रेंच है, इतालवी है, स्पेनिश है, जर्मन है, डच है, पुर्तगाली है। उसी तरह से फारसी भाषा में देख रहे हैं, फारसी है, उर्दू है, अरबी है। तो एक लिपि में एक से अधिक भाषाएँ बोली जा रही हैं विश्व में। अब हम लोग साहित्य के विषय में जानेंगे।
साहित्य का शाब्दिक अर्थ है जो सबका हित करे, अतः जो सबकी भलाई करे, जिससे संपूर्ण मानव जाति का कल्याण हो, उसे ही श्रेष्ठ साहित्यों की श्रेणी में माना जाता है। इसमें जाति, धर्म, क्षेत्र, लिंग, भाषा आदि का बंधन नहीं होता। साहित्य समाज का दर्पण होता है। किसी भी भाषा के ज्ञान रूपी भंडार को ही उस भाषा का साहित्य कहते हैं। किसी भी भाषा के साहित्य को अर्जित करने में सदियां बीत जाती हैं। इसमें ज्ञान की बातें निहित होती हैं। भाषा, हिंदी भाषा ज्ञान के उस सागर के समान है जिसमें अनेक भाषा रूपी नदियों का समावेश होता है। साहित्य दो प्रकार के होते हैं, पहला गद्य साहित्य तथा दूसरा पद्य साहित्य। साहित्यकार जब सामान्य रूप से बोली जाने वाली भाषा में अपने विचारों का वर्णन करता है तो वह गद्य साहित्य कहलाता है। इसके उदाहरण हैं पत्र, निबंध, नाटक, लेख, कहानी, जीवनी, संस्मरण, यात्रा वृत्तांत इत्यादि। जयशंकर प्रसाद की रचना चंद्रगुप्त, महावीर प्रसाद द्विवेदी की रचना साहित्य संदर्भ गद्य साहित्य के उदाहरण हैं। साहित्यकार जब अपने विचारों को काव्य शैली में व्यक्त करता है तो वह पद्य साहित्य कहलाता है, वह काव्य साहित्य कहलाता है। गेयता इसकी प्रमुख विशेषता होती है तथा अधिकतर इनका पदांत तुकांत होते हैं। इसके उदाहरण हैं दोहा, छंद, पद, कवित, सोरठा, सवैया, कवित इत्यादि। तुलसीदास रचित रामचरितमानस, सूरदास रचित सूरसागर, रामधारी सिंह दिनकर द्वारा रचित कुरुक्षेत्र, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला द्वारा रचित गीतिका आदि इसके उदाहरण हैं। अब हम लोग व्याकरण एवं उनके अंग के विषय में चर्चा करेंगे। व्याकरण के तीन अंग होते हैं, वर्ण विचार, शब्द विचार, वाक्य विचार। व्याकरण वह शास्त्र है जिसके द्वारा मनुष्य भाषा का शुद्ध ज्ञान प्राप्त करता है, इसका सही प्रयोग एवं विश्लेषण करता है। इसके द्वारा ही कोई भी व्यक्ति किसी भी भाषा को शुद्ध रूप से पढ़ने, लिखने, बोलने, समझने में समर्थ होता है। प्रयोग के आधार पर व्याकरण के मुख्यतः तीन अंग हैं।
वर्ण विचार, शब्द विचार एवं वाक्य विचार। वर्ण विचार के अंतर्गत वर्णों के स्वरूप, वर्तनी, बनावट, उच्चारण, भेद, लेखन तथा संधि आदि पर विचार किया जाता है। अब व्याकरण का दूसरा अंग है शब्द विचार। इसके अंतर्गत शब्दों के प्रकार, स्वरूप, लिंग, वचन, उत्पत्ति, प्रयोग आदि पर विचार किया जाता है। इसी तरह व्याकरण का तीसरा अंग है वाक्य विचार। इसके अंतर्गत पद, पदबंध, वाक्य रचना, वाक्य भेद, वाक्य प्रयोग, वाक्य रूपांतरण, विराम चिन्हों के प्रयोग आदि पर विचार किया जाता है। हम लोग अभी वर्ण विचार के विषय में चर्चा किए। अब शब्द विचार और वाक्य विचार पर हम लोग आगामी बैठकों में चर्चा करेंगे। आज की पढ़ाई यहीं पर समाप्त की जाती है। पुनः मिलेंगे दूसरे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप लोगों से विदा चाहता हूँ। धन्यवाद।